Hello students, last lecture में हमने इनपुट डिवाइसेस स्टार्ट कर दिया था कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, कौन-कौन सी होती हैं, जिसमें से तीन हमने पढ़ ली थी पहले। तो अगर हम थोड़ा सा रिवा-, उसको रिवाइज़ करें, इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। इनपुट डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जो यूज़र से डेटा लेके कंप्यूटर में भेजती है। मीन्स जिस डिवाइसेस के थ्रू कंप्यूटर में डेटा डाला जाता है, कंप्यूटर को निर्देश दिए जाते हैं, वो डिवाइसेस कौन सी होती हैं, इनपुट डिवाइसेस होती हैं। जिसमें हमने कीबोर्ड पढ़ा था। कीबोर्ड एक टेक्स्ट इनपुट डिवाइस है जिसके थ्रू हम टेक्स्ट की एंट्री करते हैं, जिसमें पांच टाइप की कीज़ हमने पढ़ी थी। उसके बाद हमने माउस देखा था। माउस एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जो निर्देश देने के काम आता है, जिसमें तीन टाइप के बटन थे, लेफ्ट, राइट और स्क्रॉल बटन। और उसके बाद पढ़ा था हमने जॉयस्टिक, और जॉयस्टिक जो है वो भी क्या है, एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है और यह गेम खेलने में यूज किया जाता है। तो उसके बाद आता है हमारे पास Trackball. Trackball क्या होता है? Trackball भी एक प्रकार की पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है। इसके बीच में एक बॉल लगी होती है जिसका प्रयोग मॉनिटर की स्क्रीन पर पॉइंटर को किसी भी दिशा में ले जाने के लिए किया जाता है। जो Trackball है उसमें क्या होता है, एक बॉल लगी होती है और उसके हेल्प से हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे पॉइंटर को कहीं भी ले जा सकते हैं। यह बिल्कुल पुराने माउस जैसा होता है, लेकिन डिफरेंस ये है कि जो माउस होता था पुराना उसमें बॉल नीचे लगी होती थी और जो हमारे पास Trackball होती है उसमें जो बॉल होती है वो ऊपर लगी होती है। तो देखते हैं Trackball कैसी होती है। ये देखो डायग्राम में, ये वाली जो है ये Trackball है। इसमें क्या होता है, यहाँ पे एक बॉल लगी होती है जिसकी वजह से जो पॉइंटर है वो मूव करता है। और जो पुराने माउस होते थे उसमें ये वाली जो बॉल है वो माउस के नीचे लगी होती थी जिसकी वजह से माउस मूव करता था, लेकिन Trackball में ये बॉल ऊपर लगी होती है। उसके बाद आता है Light pen. जो नेक्स्ट डिवाइस है हमारी इनपुट डिवाइस वो है Light pen. Light pen भी एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जो पेन जैसी होती है। इसके नाम से पता लग रहा है Light pen कि इसकी जो शेप होती है वो कैसी होती है, पेन जैसी होती है। ये देखो यहाँ पे जो ये वाली स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, जो पिक आपको दिख रही है वो किसकी है, Light pen की। Light pen क्या है, एक इनपुट डिवाइस है, पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जो पेन जैसी होती है। इसका प्रयोग मॉनिटर पर दिखने वाले मेन्यूज या फिर जो ऑप्शंस हैं उनको सिलेक्ट करने में या पिक्चर को ड्रॉ करने में इसका यूज किया जाता है। जब हम पेन की ये जो टिप है इसको मॉनिटर पर चलाते हैं तो क्या होता है, जब पेन के बटन को दबाया जाता है तो इसका जो फोटो सेल है वो लोकेशन को प्राप्त कर सीपीयू को जो है वो भेज देता है। इसका फोटो सेल सेंसर जो है वो लोकेशन को प्राप्त करता है, उसको पता चल जाती है और फिर क्या करता है, वो सीपीयू को भेज देता है। Light pen देखते हैं इसकी थ्योरी। Light pen एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जो पेन जैसा होता है। इसका प्रयोग मॉनिटर पर दिख जो भी मेन्यूज़ दिखते हैं, जो भी ऑप्शंस दिखते हैं, उनको अगर हमें सेलेक्ट करना है या कोई पिक्चर को ड्रॉ करना है तो उसके लिए इसका यूज़ किया जाता है। और जो मॉनिटर की स्क्रीन पर इसको चलाया जाता है और पेन के बटन को दबाया जाता है तो इसका जो फोटो सेल सेंसर है वो लोकेशन जो है वो सीपीयू को भेज देता है। नेक्स्ट है Touch screen. Touch screen तो आपने देखा ही होगा, जो आपका फ़ोन यूज कर रहे हो आप, वो भी क्या एक Touch screen है। आप स्क्रीन को टच करके ही उसको ऑपरेट करते हो। Touch screen एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है। यह यूजर से तब इनपुट लेता है जब यूजर अपनी उंगली को कंप्यूटर स्क्रीन पे रखता है। जब हम अपनी उंगली को फ़ोन पे या कंप्यूटर स्क्रीन पे रखते हैं तो क्या देते हैं, हम इनपुट दे रहे हैं। इसका जो प्रयोग है वो एटीएम में किया जाता है, मोबाइल में किया जाता है और सुपरमार्केट में इसका यूज़ करा जाता है। इसकी पिक देखो, ये वाली जो है ये क्या है, एक Touch screen है। ये वाला क्या है, Trackball है। फर्स्ट वाला ये Trackball है और ये क्या है, Touch screen है, जिसका प्रयोग कोई भी हम लोकेशन को टच करते हैं तो इसका यूज़ किया जाता है। उसके बाद आता है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन को आप Mic भी बोल सकते हो और माइक्रोफोन भी बोल सकते हो। यह इनपुट डिवाइस हमारी आवाज़ को इलेक्ट्रॉनिक रूप में बदलता है। कंप्यूटर किसको प्रोसेस करता है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में होता है उसको प्रोसेस करता है। तो ये जो Mic और माइक्रोफोन है ये क्या करेगा, हमारी आवाज़ को इलेक्ट्रॉनिक रूप में चेंज कर देगा ताकि कंप्यूटर इसे स्टोर करके प्रोसेस कर सके। यह हमारी आवाज़ को सीपीयू तक पहुंचाता है। Mic देखो, ये वाला जो है ये क्या है, एक Mic है और ये भी Mic हो सकते हैं। ये तीनों भी Mic ही हैं। ये जो है ये भी क्या है, माइक्रोफोन है। आप इसको Mic बोल सकते हो, माइक्रोफोन बोल सकते हो। उसके बाद आता है हमारे पास डिजिटल कैमरा। उसके बाद आता है डिजिटल कैमरा, जिसको आप Webcam भी बोलते हो।
इसका प्रयोग हमारी फ़ोटो खींचकर उसको इलेक्ट्रॉनिक रूप में बदलना होता है और फिर कंप्यूटर में स्टोर करना होता है। क्या करता है ये? ये हमारी फ़ोटो लेता है, उसको उस फॉर्म में बदलता है जिसको कंप्यूटर प्रोसेस कर सके, और कंप्यूटर जो है वो प्रोसेस करता है इलेक्ट्रॉनिक रूप को। तो ये क्या करेगा? ये पिक लेगा, उसको इलेक्ट्रॉनिक रूप में बदलकर कंप्यूटर में स्टोर कर सकता है। इसका जो यूज है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में होता है और ऑनलाइन चैटिंग में होता है। ये देखो, ये वाली जो पिक है ये क्या है दोनों? Webcam. ये दोनों क्या होते हैं? Webcam होते हैं। जब हम डेस्कटॉप कंप्यूटर यूज़ करते हैं उसके ऊपर ये प्लेस किए जाते हैं और जो लैपटॉप होता है उसके अंदर इनबिल्ट ही होता है। लैपटॉप में इनबिल्ट होता है, हमें अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन जो डेस्कटॉप होता है उसमें हमें अलग से ये लगाना पड़ता है। जो क्या करेगा, हमारी फ़ोटो लेगा और उसको कंप्यूटर में सेव कर देगा। उसके बाद आता है Scanner. Scanner क्या है कि अगर आपको कोई टेक्स्ट एंटर करवाना है, कोई अक्षर एंटर करवाना है, कुछ टाइप करना है, तो वो आप किसकी हेल्प से कर सकते हो? कीबोर्ड की हेल्प से कर सकते हो। लेकिन अगर आपको कोई फ़ोटो डालनी है, कोई चित्र डालना है, आपकी इमेज डालनी है कंप्यूटर के अंदर, तो क्या वो कीबोर्ड से डाल सकते हो? कीबोर्ड से वो हम नहीं डाल पाएंगे। जो भी हमारे पास इनपुट होती है या फिर जो हमें आउटपुट मिल रही है कंप्यूटर से, वो हमारी दो फॉर्म में होती है। एक तो होता है हार्ड कॉपी, एक तो होता है हार्ड कॉपी और एक होती है सॉफ्ट कॉपी। जो आप मॉनिटर की स्क्रीन पे देखते हो वो क्या होता है? सॉफ्ट कॉपी, जिसको आप देख सकते हो लेकिन उसको आप छू नहीं सकते, ओनली उसको रीड कर सकते हो। जो आउटपुट दे रहा है कंप्यूटर उसको ओनली आप रीड कर सकते हो, उसको आप टच नहीं कर सकते। हार्ड कॉपी कौन सी होती है? जो प्रिंटर आपको पेज निकाल के दे रहा है, जो पेज आपके हाथ में आ रहा है, वो क्या है? Hard copy. तो यहाँ पे क्या हुआ, अगर हमारे पास फॉर एग्जांपल हमारे पास हमारी पिक है, तो वो पिक क्या हुई हमारी? एक हार्ड कॉपी हुई, जो हमारे हाथ में है वो क्या हुई? एक हार्ड कॉपी है वो। लेकिन वो पिक हमें कंप्यूटर के अंदर डालनी है, कंप्यूटर में स्टोर करनी है, तो हम क्या करेंगे, उसको सॉफ्ट कॉपी में चेंज करेंगे। और सॉफ्ट कॉपी में चेंज कैसी होगी? Scanner की हेल्प से। तो Scanner की डेफिनेशन देखते हैं। यह डिवाइस हमारे जो कागजी दस्तावेज हैं या जो हमारी फ़ोटो है उसको इलेक्ट्रॉनिक रूप में बदलकर कंप्यूटर में स्टोर करता है और बाद में हम इस ई डॉक्यूमेंट को कितनी भी बार प्रयोग कर सकते हैं। ई डॉक्यूमेंट क्यों बोला गया? क्योंकि अब ये सॉफ्ट कॉपी बन गई, इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट बन गया। जो हमने कंप्यूटर में स्टोर कर लिया वो क्या बन गया अब? इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट, इसलिए उसको बोला है इसने ई डॉक्यूमेंट।
तो हमारा जो Scanner है वो क्या करता है, जो भी हमारे कागज़ हैं या फ़ोटो है उसको क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनिक रूप में बदल के कंप्यूटर में स्टोर कर देगा और बाद में हम उसको कैसे भी यूज कर सकते हैं। अगर हमें कहीं पे मेल करनी है, भेजनी है तो भी हम उसको भेज सकते हैं, क्योंकि अब वो इलेक्ट्रॉनिक रूप में आ गई है। इसका डायग्राम देखो, ये जो है ये क्या है, Scanner है। ये जो है ये क्या है, Scanner है। आजकल क्या होता है, प्रिंटर और Scanner दोनों साथ में ही आते हैं। एक ही डिवाइस होती है, वो प्रिंटर का काम भी कर रही है और ऊपर से वो Scanner का काम भी कर रही है। तो यहाँ पे जो डिवाइस दिखा रखी है वो क्या है, Scanner है। अगर हमारे पास किसी डॉक्यूमेंट की कोई फ़ोटो की हार्ड कॉपी है, उसको हमें सॉफ्ट कॉपी में चेंज करना है, कंप्यूटर में स्टोर करना है या कहीं पे सेंड करना है, तो हम क्या करते हैं, Scanner की हेल्प से उसकी सॉफ्ट कॉपी क्रिएट कर लेते हैं। जो Scanner होते हैं वो मेनली दो टाइप के होते हैं। कौन-कौन से, फ्लैट बेड Scanner और हैंड हेल्ड Scanner. जो बड़े Scanner हैं वो कौन से हैं, फ्लैट बेड Scanner. ये बड़े और महंगे होते हैं और उच्च गुणवत्ता वाले चित्र पैदा करते हैं। अच्छी क्वालिटी की पिक ये जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। यह बिल्कुल फोटोकॉपी की मशीन की तरह काम करता है और एक बार में पूरा पेज जो है वो स्कैन कर देता है। Scanner क्या है, Scanner वो डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम हमारे डॉक्यूमेंट है, कोई फ़ोटो है, उसको स्कैन करके सॉफ्ट कॉपी में चेंज कर सकते हैं। मीन्स उसको इलेक्ट्रॉनिक रूप में चेंज करके कंप्यूटर में स्टोर कर सकते हैं, कहीं पे भी सेंड कर सकते हैं, जो कि मेनली दो टाइप का होता है, flat bed scanner and hand held scanner. जो फ्लैट बेड Scanner है वो महंगा होता है और उच्च गुणवत्ता वाले चित्र पैदा करता है, बिल्कुल फोटोकॉपी की मशीन की तरह होता है और एक बार में पूरा पेज स्कैन कर देता है। और जो हैंड हेल्ड Scanner है वो क्या है, वो काफ़ी छोटे होते हैं, हल्के होते हैं, हाथ में उसको ईजिली हम उठा सकते हैं। अगर बड़े डॉक्यूमेंट को स्कैन करना है तो अलग-अलग भागों को स्कैन करना पड़ता है। तो Scanner हमने देखा जो कि दो टाइप का है, कौन-कौन सा, फ्लैट बेड Scanner और हैंड हेल्ड Scanner. अब देखते हैं इनके डायग्राम। ये देखो, ये वाला जो है ये क्या है, फ्लैट बेड Scanner. ये है फ्लैट बेड Scanner और ये क्या है, हैंड हेल्ड Scanner. जो कि हमने देखा कि जो हमारे पास Scanner हैं वो दो टाइप के होते हैं, फ्लैट बेड Scanner और हैंड हेल्ड Scanner. तो आज हमने क्या पढ़ा, हमने इनपुट डिवाइसेस पढ़ी, कौन कौन सी? Trackball देखा हमने। Trackball क्या होती है? एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है जिसके बीच में एक बॉल लगी होती है और उसी की हेल्प से क्या होता है, कंप्यूटर की स्क्रीन पे पॉइंटर को मूव करवा सकते हैं। इसमें जो बॉल होती है वो नीचे लगी होती है और जो हमारे पुराने सीपीयू माउस थे उसमें, इसमें जो बॉल होती है वो ऊपर लगी होती है, सॉरी, और जो हमारे पुराने माउस थे उसमें बॉल नीचे लगी होती थी। उसके बाद आया Light pen. Light pen क्या है? ये एक पॉइंटिंग इनपुट डिवाइस है, बिल्कुल पेन जैसी इसकी शेप होती है। मॉनिटर पे जो हमारे पास मेन्यूज़ दिख रहे हैं, जो ऑप्शंस दिख रहे हैं, उनको सिलेक्ट करने में और कोई भी पिक्चर को ड्रॉ करने में इसका यूज किया जाता है। जब पेन की टिप को मॉनिटर की स्क्रीन पे घुमाया जाता है और पेन का बटन दबाया जाता है तो इसका जो फोटोसेल सेंसर है वो क्या करेगा, लोकेशन को प्राप्त कर सीपीयू को भेज देता है। Touch screen क्या होता है? Touch screen भी एक प्रकार की इनपुट डिवाइस है जो यूजर से तब इनपुट लेता है जब यूजर अपनी उंगली को कंप्यूटर की स्क्रीन पे रखता है। इसका उपयोग एटीएम में, मोबाइल में और सुपरमार्केट में किया जाता है। Mic और माइक्रोफोन, यह इनपुट डिवाइस है जो हमारी आवाज़ को इलेक्ट्रॉनिक रूप में चेंज करेगा और सीपीयू के पास भेज देगा। तो ये हमने देखा कि हमारे पास क्या था, Trackball है, Touch screen है, Light pen है और Mic है। और ये भी Mic के क्या है, टाइप हैं अलग-अलग से। डिजिटल कैमरा क्या होगा? डिजिटल कैमरा हमारे कंप्यूटर पे लगा होगा जो हमारी फ़ोटो खींच के उसको इलेक्ट्रॉनिक रूप में चेंज कर कंप्यूटर में स्टोर करेगा, जिसका प्रयोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और ऑनलाइन चैटिंग में होता है। Scanner क्या होता है? Scanner एक प्रकार की डिवाइस है जो हमारे कागजी दस्तावेज हैं या जो हमारी फ़ोटो हैं उनको इलेक्ट्रॉनिक रूप में बदल के कंप्यूटर में स्टोर करेगा और उस ई डॉक्यूमेंट को, उस इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट को हम बाद में यूज़ कर सकते हैं, जो कि दो टाइप का है, फ्लैट बेड और हैंड हेल्ड। फ्लैट बेड बड़ा होता है, हैंड हेल्ड छोटा होता है। जो फ्लैट बेड है वो महंगा होगा और क्या होगा, उसको हाथ से कैरी करना इजी नहीं होगा, हाथ से उठाना इजी नहीं होगा। अच्छे क्वालिटी के वो इमेज बनाएगा, बिल्कुल फोटोकॉपी की तरह, मशीन की तरह होता है और पूरे एक पेज जो है वो एक टाइम में स्कैन करता है। हैंड हेल्ड स्कैन छोटे होते हैं, हल्के होते हैं, हाथ से उठाए जा सकते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, दोनों Webcam है। दो टाइप के यहाँ पे Webcam दिखा रखे हैं, वेब कैमरास दिखा रखे हैं, डिजिटल कैमरा भी बोल सकते हो। ये Scanner है और ये दो टाइप के Scanner है, फ्लैट बेड Scanner और हैंड हेल्ड Scanner.